बाज और सांप। निर्मल जी की इस कहानी के दो प्रमुख पात्र हैं, बाज और सांप। यह एक सुंदर और प्रेरणादायक कहानी है। इस कहानी के माध्यम से हमें सीख मिलती है कि हमें जीवन के हर पलों को आनंद के साथ जीना चाहिए। तो आइए इस कहानी को पढ़ते हैं, बाज और सांप। समुद्र के किनारे अंधेरी गुफा में एक सांप रहता था। उस पर्वत की अंधेरी घाटी में एक नदी भी बहती थी, जो कि समुद्र में आकर मिल जाती थी। सांप को इस बात की खुशी है कि उसे उस स्थान पर कोई हानि नहीं पहुँचा सकता और वह उस स्थान का मालिक है। एक दिन एक घायल बाज सांप के गुफा के बाहर आकर गिरता है। पहले तो सांप बाज को देखकर डर गया, लेकिन जब उसे पता लगा कि बाज मरने की अवस्था में है तो सांप सरकता हुआ बाज के पास गया। बाज सांप को बताता है कि
उसका अंतिम पल आ गया है, लेकिन उसे अपने मरने का कोई भी दुख नहीं है, क्योंकि उसने अपने जीवन के हर पलों का आनंद उठाया है। स्वतंत्रता पूर्वक आकाश की खुली लंबी उड़ानें भरी हैं।
सांप बाज से कहता है कि
आसमान में क्या रखा है? मैं अपनी इस गुफा में बेहद खुश हूँ।
सांप के ऐसा कहने पर बाज ने गुफा की तरफ से आती हुई दुर्गंध को महसूस किया, जो कि बाज को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। बाज सांप से कहता है कि
मुझे आकाश में उड़ना बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं एक अंतिम बार आकाश में उड़ना चाहता हूँ।
सांप ने बाज की अंतिम इच्छा पूरी करने के लिए बाज को प्रोत्साहित किया, जिससे बाज अपनी पूरी शक्ति से आकाश में उड़ने की कोशिश करता है, किंतु उड़ने के प्रयास में घायल बाज नदी में गिर जाता है और बहता हुआ समुद्र में गायब हो जाता है। यह सब देखकर सांप हैरान होता है कि आकाश में उड़ने का क्या मज़ा होता है, जिसके लिए बाज ने अपने प्राण भी त्याग दिए। सांप के मन में भी उड़ने की इच्छा जागती है और उड़ने के लिए सांप अपने शरीर को हवा में उछालता है। थोड़ी देर बाद सांप ज़मीन पर गिर जाता है, लेकिन सौभाग्य से वह बच जाता है। अब सांप सोचता है कि आकाश में कुछ नहीं है, सुख तो ज़मीन में है।
अब मैं कभी भी उड़ने की कोशिश नहीं करूँगा, आराम से सुरक्षित ज़मीन पर रहूँगा। थोड़ी देर बाद सांप को बाहर से आती हुई कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं। सांप बाहर आकर देखता है कि समुद्र की लहरें बाज को श्रद्धांजलि दे रही थी। समुद्र की लहरें बाज की प्रशंसा में मधुर गीत गा रही थी।
जिसने बिना हार माने, बिना हिम्मत गंवाए, आकाश में उड़ने की चाहत में अपने प्राणों की बाजी लगा दी।
उसके बाद लहरों ने बाज से कहा,
कि तुम मरकर भी अमर हो और जब भी इस दुनिया में वीरता के गीत गाए जाएंगे, तुम्हारा नाम श्रद्धा के साथ उन गीतों में लिया जाएगा। यह गीत जिंदगी के उन दीवानों के लिए है जो मरकर भी मृत्यु से नहीं डरते।
तो इस प्रकार सांप और बाज की इस कहानी को हमने एनिमेटेड वीडियो के माध्यम से समझ लिया है। आशा करता हूँ यह वीडियो आप सबको पसंद आएगी। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।